Good morning friends and welcome to my channel. मैं हूं लता और Sahaj jeewan चैनल पे आपका बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि एक Marti huyiTulsi को हम कैसे बचाने के लिए कोशिश कर सकते हैं और क्या-क्या हमें स्टेप्स लेने हैं। सामने जो स्क्रीन पे आप देख रहे हैं ये tulsi का प्लांट, ये मैं अपनी फ्रेंड से मिलने गई थी। कोविड के बाद काफ़ी समय हो गया था, मिले नहीं थे, तो उसने मुझे ये अपना प्लांट थमा दिया क्योंकि उससे ये संभल नहीं रहा था। अभी नई नई वो gardening सीख रही है और क्योंकि मैं gardening वीडियोस बनाती हूँ तो उसने मुझे कहा कि ये प्लांट ले जाओ और उसको बचाने की कोशिश करो। तो मुझे हंसी भी बहुत आई कि अब ये मुसीबत में है प्लांट, तो मुझे थमा दिया है। तो मैंने उसको कहा कि चलें ठीक है, मैं कोशिश करूँगी और फिर वीडियो भी बनाऊँगी और बाकी अपने व्यूअर्स के साथ शेयर भी करूँगी। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप देखें इस प्लांट की हालत क्या है। इसकी 90% जो डालियाँ हैं वो सूखी हुई हैं। सर्दी भी आजकल खैर बहुत पड़ रही है और सर्दियों में ये प्रॉब्लम अक्सर आती है। ज़्यादातर लोगों का, स्पेशली जो बिगनर्स हैं, उनका प्लांट मर जाता है। और इन दिनों क्योंकि कोविड चल ही रहा है तो हमें tulsi का प्रयोग करना भी बहुत ज़रूरी होता है। और हम हर कोई चाहते हैं कि घर में tulsi का प्लांट हो और वो अच्छे से चले और हम उसका काढ़ा या चाय बना के पिएं। तो चलें, फर्स्ट स्टेप जो मैं अभी कर रही हूँ, सबसे पहले इसकी जो सूखी हुई डालियाँ हैं, बिल्कुल सूख चुकी हैं ये, इनको सबको मैं कट कर दे रही हूँ। और अब दोस्त है तो फिर उसको मना नहीं कर सकते हैं। पहले मैंने सोचा कि मैं उसके घर बैठ के उसको सिखा दूँ, लेकिन वो इसको रखना ही नहीं चाह रही थी, उसको काफ़ी डर लग रहा था। और हम हिंदुओं में क्या है कि tulsi जी की हम पूजा भी करते हैं, तो अगर tulsi का प्लांट मर जाता है तो थोड़ा सा ज़्यादा दुख होता है। तो उसने मुझे कहा कि नहीं, तुम इसको ले जाओ और पूरी अपनी ट्राई करें। तो फर्स्ट स्टेप ये हो गया, टहनियाँ मैंने सारी काट दी। अब आप देखें पास से ये प्लांट में कुछ कुछ लीव्स आए हुए हैं, लेकिन मैं जब इसको लाई थी पंद्रह एक दिन पहले, तब इसमें कोई पत्ते नहीं थे। उस समय ला कर के मैंने क्या करा था, सबसे पहले तो इसकी मिट्टी चेंज करी थी। इसमें उसको जो फ्रेंड का गमला था वो तो मैं नहीं यूज़ किया, अपना जो मेरा सॉइल बनाती हूँ मैं, कंपोस्ट और मिट्टी मिक्स करके थोड़ी सी सैंड डाल के मिट्टी चेंज मैंने ऑलरेडी कर दी थी। और फिर अभी देखें टहनियाँ मैंने सारे काट दिए हैं। आपको कैसे चेक करना है कि ये प्लांट चलेगा कि नहीं, तो उसके लिए आप सबसे पहले क्या करें कि टहनी लें और उसको ऐसे खुरच के देखें, स्क्रैच करके देखें। अगर वो हल्की सी भी ग्रीन है, टोटली ब्राउन नहीं है, तो आप अपना पूरा प्रयास लगा दें, पूरी कोशिश करें उस प्लांट को बचाने की। ये देखें पास में थोड़ी सी इसमें ग्रीनिश टिंज है, तो इस स्टेम को भी मैं मिट्टी में गाड़ दे रही हूँ। फ्रेंड्स, थर्ड इम्पॉर्टेंट बात ये है कि tulsi का प्लांट आप बहुत इजीली स्टेम कटिंग से भी लगा सकते हैं। हालांकि बीज से तो ये लग ही जाता है, लेकिन अगर आपने गमले में लगाना है तो आप इसको कहीं से भी आप इसके स्टेम्स ले आएँ। देखिए, इसको भी मैंने खुरचा और हालांकि ये उतना ग्रीन नहीं है जितनी कि वो मदर स्टेम थी जो बहुत मोटी वाली है, लेकिन फिर भी ट्राई करने में कोई हर्ज नहीं है। अभी कोई ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं, इसको हम कोशिश करने में क्या जाता है हमारा। तो जितनी भी मोटी मोटी स्टेम्स हैं वो सारी मैं कट कर दे रही हूँ और इनको अब मैं मिट्टी में गाड़ रही हूँ। और मिट्टी में क्योंकि हमने गोबर की खाद मिलाई हुई है, नरिशमेंट तो है ही है, तो होप करते हैं कि ये प्लांट बच जाएगा। आ, कुछ समय बाद फिर मैं दोबारा इसका वीडियो बना के आपके साथ फॉलोअप मैं इसका ज़रूर शेयर करूँगी। फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं और भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात ये कहना चाहती हूँ कि जीवन बहुत मुश्किल से मिलता है, चाहे वो जानवर का हो या प्लांट का हो या इंसानों का हो। हमें हर कोशिश करना चाहिए जीवन को बचाने के लिए। ये देखें, चाकू से मैं इसको खुरच के देख रही हूँ, हल्की सी ग्रीन ये भी है, तो इसको भी मैं मिट्टी में गाड़ रही हूँ। और ख़ासकर जो पिछला साल रहा फ्रेंड्स, कोविड वाला, उसमें मैंने बहुत सारे लोगों को देखा कि वो जिनको मैं जानती थी वो अब इस दुनिया में नहीं रहे और मैं बहुत सदमे में भी गई। लेकिन समहाउ फिर भी मैं यूट्यूब पे वीडियोस बनाती रही, क्योंकि इससे एक तो व्यूअर्स के प्रश्नों के जवाब भी दिए जाते हैं और इंटरेक्शन भी होती रहती है। और जब आप लोग इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स लिखते हो तो फिर मुझे रियली मेरी जो सैडनेस है वो दूर हो जाती है और इसके लिए मैं आप सभी का शुक्रिया भी अदा करती हूँ। फ्रेंड्स, अभी मैंने क्या करा है, ये जो कंपोस्ट है मैंने रात में दो चम्मच बड़े चम्मच पानी में भिगो के रखी थी, आधा मग, इसको भी मैं घोल के इसमें डाल दे रही हूँ। और ये देखें, ये हमारे सारे स्टेप्स हो गए। अब मैं इस प्लांट को धूप में रख रही हूँ ताकि इसके जो लीव्स पे थोड़ी-थोड़ी फंगस सी लग रही है मुझे, वो भी ठीक हो जाए। और अभी हमने इतना सारा पानी भी डाला है तो धूप में रखना उचित है। आशा करती हूँ आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रहा होगा। कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे ज़रूर बताएं। पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you so much. Next time.